नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. Friends, आज के दिन में अगर हम बात करेंगे, आज के दिन में बहुत बड़ा भारी गिरावट देखने को मिला है, जो कि निफ्टी में 3.06 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, जो कि 531 पॉइंट्स का। तो आज के दिन में अगर आप देखेंगे तो ओनली एक स्टॉक जो कि ग्रीन में था, ओनली टीसीएस था, बाकी सब वहाँ पे करेक्शन पे था। और सबसे बड़ा करेक्शन तो जिंदल में था और एचडीएफसी लाइफ में था और आईटीसी में था और यहाँ पे एचडीएफसी हाउसिंग फाइनेंस में था। सबकी सब आज बहुत ज़्यादा ये स्टॉक में पिटाई हुआ है। अगर इस हिसाब से अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में, ये वीडियो में हम बात करेंगे मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक है, जो कि अभी बढ़िया सा वैल्यूएशन पे अभी अवेलेबल है। ये स्टॉक को हमें अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना है, तो उसी हिसाब से 25 स्टॉक्स में सिलेक्शन किया हूँ फ्रेंड्स। अगर ये स्टॉक को आपको कंसिडर करना है तो एक बार आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आप ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में कंसिडर करके चल सकते हैं। ये कोई बाइंग एंड सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। ये एक एजुकेशनल पर्पज से वीडियो है फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए, ताकि आने वाले टाइम पे मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। और एक चीज़ ये, अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई अभी का टाइम ऐसा टाइम है, अभी Stock Market में ज़बरदस्त करेक्शन पे बढ़िया बढ़िया स्टॉक मिल रहा है, ठीक है, जो कि जैसे निफ्टी इमीडिएटली एक रिबाउंड करेगा उसके बाद में ऑल टाइम हाई अचीव करेगा, तो वो सारे स्टॉक जो फंडामेंटली बहुत सारे बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है वो स्टॉक इमीडिएटली अपना टारगेट अचीव करेंगे। अगर आपका पोर्टफोलियो में कोई गलत स्टॉक है फ्रेंड्स, तो जरूर आप एक बार पोर्टफोलियो जरूर चेक कर लीजिए, उसी बेसिस पे वो स्टॉक को इमीडिएटली स्विच कर सकते हैं। वो स्टॉक को सेल करके एक अच्छा सा स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में ले लीजिए। अभी आपको अगले जैसे कोरोना में जैसा सिचुएशन हुआ था वैसे ही सिचुएशन में आपको एक साल में आपको डबल गेन भी मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपको कुछ सवाल है तो आप मुझे व्हाट्सएप में जरूर कांटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, अगर पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि अतुल है। अतुल ये जो है केमिकल सेक्टर का स्टॉक है, तो ये स्टॉक में एक ज़बरदस्त स्टॉक है। तो ये स्टॉक में अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है, अभी अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो ये स्टॉक में भी बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि ये एक बढ़िया सा स्टॉक है, एक मिड कैप रेंज का स्टॉक है। 27,000 करोड़ का मार्केट कैप है। और अगर पी की बात करेंगे अभी 42 पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर हम आरओसी के बारे में बात करेंगे 24% का इसका आरओसी है। अगर ऑल टाइम हाई की बात करेंगे ये स्टॉक में 10,975 का ऑल टाइम हाई था, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 9,300 पे। केमिकल का एक मार्केट लीडर स्टॉक है। अगर इसमें देखेंगे 10 साल में 48% का सीएजीआर रिटर्न दिया है, एक बढ़िया सा स्टॉक है। ये पहला स्टॉक है अपना पोर्टफोलियो में है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में है तो आप इसको होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पोर्टफोलियो में नहीं है तो फिर अगर आप लेना चाहते हैं जरूर आप इस स्टॉक को स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है विनती ऑर्गेनिक्स। फ्रेंड्स, ये भी एक बढ़िया सा स्टॉक है, 19,000 करोड़ का मार्केट कैप है, इसका आरओसी 23 है और स्टॉक का पी अभी भी अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे 61 पे पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। इसका 10 साल का सीएजीआर रिटर्न भी आप अगर चेक करेंगे 47 परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न दिया है, बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। थर्ड स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि यहाँ पे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज है। तो ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है, अगर आप सोच रहे थे कि ये स्टॉक को लेने के लिए हमेशा मोमेंटम में ट्रेडिंग होता था, अगर आप ये स्टॉक को लेना चाहेंगे तो ये स्टॉक को भी लेके चल सकते हैं। एक अठारह हज़ार नौ सौ करोड़ का मार्केट कैप है। अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 59 का आरओसी है, पी इसका तो सिक्सटी सिक्स पे अभी चल रहा है। बढ़िया सा स्टॉक है। अगर आप देखेंगे आज इसका आई में हम देखेंगे आज के दिन में कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है। फ्रेंड्स अगर आज का दिन का डिलीवरी है स्टॉक में देखेंगे तो थर्टी सिक्स परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है और इसमें ट्रेडिंग हुआ है कितना क्वांटिटी देखिए नाइन्टी नाइन्टी नाइन लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, थर्टी सिक्स लाख डिलीवरी उठाया गया है। एक बढ़िया सा डिलीवरी हम इसमें मान सकते हैं। एक Multibagger स्टॉक है। फ्रेंड्स आखिर तक जरूर बने रहिए। मैंने आज तक इतना स्टॉक का एनालिसिस नहीं किया था जो कि इसमें काफी सारा स्टॉक का नाम इसमें आएगा, ठीक है, जो कि अभी बहुत बढ़िया फेयर वैल्यूएशन पे मिल रहा है। आप इसीलिए आखिर वीडियो तक जरूर बने रहिए। देखिए अभी आई एक्स का कभी भी मैंने स्टॉक का जिक्र नहीं किया था क्योंकि ये मोमेंटम में चल रहा था, अभी बढ़िया से टाइम पे आ चुका है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, नवीन फ्लोरिन है। फ्रेंड्स ये भी अभी इसका भी वक्त आ चुका है, तो अभी 200 डे मूविंग एवरेज के पास में बिल्कुल स्टॉक आ चुका है। अगर हम देखेंगे ये भी एक Multibagger स्टॉक है। ये जो सारे स्टॉक मैंने सिलेक्शन किया हूँ ना, सिलेक्शन का क्राइटेरिया फ्रेंड्स आप सबको पता है। पहले मैं जो स्टॉक जो सिलेक्शन किया हूँ ये सारे स्टॉक यहाँ पे लो डेट कंपनी है, कंपनी का ऊपर डेट ज़्यादा नहीं है, 0.5% बिलो इसके ऊपर डेट है सारे कंपनी, और सारे कंपनी मार्केट लीडर है और बढ़िया मार्केट लीडर प्लेयर है। तो अगर आप देखेंगे इसका आरओसी भी एबव 15 के हिसाब से आरओसी भी हमने सिलेक्ट किया है। और इसका जो ये सारे फ्यूचर ब्राइट स्टॉक है, ये स्टॉक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए भी लेके चल सकते हैं, swingtrade के लिए भी लेके चल सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अभी कुछ मिड कैप का भी नाम लूंगा, उसके बाद में स्मॉल कैप स्टॉक के बारे में भी बात करेंगे फ्रेंड्स। नवीन फ्लोरिन है, ये स्टॉक को भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और आप बोले कि कौन से जगह पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, इस यहाँ से अगर आप बाय करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप एक एक क्वांटिटी बाय करके चलिए। अगर आपको swingtrade के लिए लेना है यहाँ पे ले लेंगे, ऑल टाइम हाई पे आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे। अगर फिर भी आपको कोई सवाल है तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप में, व्हाट्सअप का नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। अगर कोई भी स्टॉक के बारे में आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है ना तो इमीडिएटली मुझे व्हाट्सअप में मेरे साथ में जुड़ सकते हैं और इमीडिएटली आपसे जो भी बात करना है तो कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए ये एक स्टॉक के बारे में हमने बात किया है, उसके बाद में नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। ये एस्केप इंडिया है। एस्केप इंडिया में भी अभी आपको बाई कर सकते हैं ये लेवल पे, लेकिन बाइंग जब करना है आपको इस लेवल पे बाइंग कीजिए, ठीक है। अगर आपको ये स्टॉक में पोजीशन बनाना है 3300 पे पोजीशन बनाइए, बढ़िया सा स्टॉक है। इसका आरओसी के बारे में अगर बात करेंगे 22 का आरओसी है और यहाँ पे पी फोर्टी थ्री पी पे चल रहा है और मार्केट एक मिड कैप स्टॉक है, 17,000 करोड़ का मार्केट कैप है।
फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि वरुण बिवरेज है। तो वरुण बिवरेज के बारे में भी मैंने कभी बात नहीं किया हूँ, लेकिन अभी वो वक्त आ चुका है जो कि बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। फ्रेंड्स अगर आपने ये स्टॉक को स्टडी नहीं किया है कभी, आप जरूर ये स्टॉक के बारे में जरूर स्टडी कर सकते हैं। एक बढ़िया सा रिटर्न देने वाला स्टॉक है। तो ये स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में नहीं है तो ये स्टॉक को भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, जो कि इसका R O C eighteen, eighteen है और पी अभी फिफ्टी सेवन पी पे भी स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे स्टॉक का, ये क्वालिटी स्टॉक है, इसीलिए प्रीमियम में ट्रेडिंग होता है, ठीक है। अगर आप बोलें कि ट्वेंटी फाइव पी पे अगर मैं मुझे आएगा तो ही मैं लूँगा, तो ऐसा कभी आने वाला मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है ना। तो क्योंकि ये सब प्रीमियम स्टॉक है, तो ये सब जो ट्रेडिंग होता है हायर वैल्यूएशन पे ही ट्रेडिंग होता है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि पॉलीकैब इंडिया है। फ्रेंड्स ये भी एक बढ़िया सा स्टॉक है, Multibagger स्टॉक है। यहाँ पे ये स्टॉक का चौंतीस हजार करोड़ का मार्केट कैप है। इसके बारे में अगर बात करेंगे तो यहाँ पे ये जो स्टॉक है, यहाँ पे आरओसी देख लीजिए, जो कि ट्वेंटी फोर परसेंटेज का आरओसी है और पी अभी थर्टी नाइन पे भी पी पे स्टॉक चल रहा है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि रिलैक्सो फूडवेयर है, Multibagger स्टॉक है। कल के एक वीडियो पे भी मैंने इस स्टॉक को कवर किया था। फ्रेंड्स ये एक मिड कैप कंपनी है, इकतीस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, आरओसी ट्वेंटी सिक्स का आरओसी और पी के बारे में बात करेंगे तो ये पी अभी भी एक सौ पंद्रह पी पे अभी स्टॉक ट्रेडिंग होता है। फ्रेंड्स देखिए अभी भी ये एक सौ सोलह का पी पे स्टॉक ट्रेडिंग होता है, ठीक है। एक बढ़िया सा स्टॉक है, अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। इसका रिटर्न देखिए fifty four percentage C A G R return दे रहा है। फ्रेंड्स ये स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है फ्रेंड्स यहाँ पे सी डी एस एल। अगर आपके पोर्टफोलियो में है, अगर आपको लेना है तो आप इस स्टॉक में भी एवरेजिंग कर सकते हैं। एक बढ़िया सा स्टॉक है, पंद्रह हजार करोड़ का मार्केट कैप है। अभी स्टॉक जो ट्रेडिंग हो रहा है पी फिफ्टी थ्री पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे जल्दी जल्दी बोल देता हूँ क्योंकि नहीं तो फिर लेट हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव स्टॉक्स है। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक है आफेल इंडिया। फ्रेंड्स आज के दिन में ये स्टॉक में तो भारी गिरावट देखने को मिला था, लेकिन यहाँ पे इतना जबरदस्त यहाँ पे बाइंग आया तो फिर बहुत बढ़िया सा एक यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन गया, ठीक है। तो इस हिसाब से ये स्टॉक में अगर आपको पोजीशन बनाना है तो यहाँ पे ये स्टॉक में भी पोजीशन बना के चल सकते हैं। एक बढ़िया सा स्टॉक है, आपको बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है आगे आने वाले दिनों में, लॉन्ग टर्म में और फिर swing trade में। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि लक्ष्मी ऑर्गेनिक है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो ये स्टॉक को आप होल्ड करके चलिए, लॉन्ग टर्म के लिए अगर लेना चाहते हैं तो चलिए, अगर आपको swing trade के लिए लेना है, ये टारगेट के लिए आप ये स्टॉक को लेके चल सकते हैं, जो कि अभी यहाँ से आपको थर्टी सिक्स परसेंटेज का रिटर्न मिल सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि एंजल ब्रोकिंग है।
फ्रेंड्स ये भी एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है, इसका रिजल्ट भी बहुत बेहतरीन रिजल्ट आया है। ये स्टॉक में अगर आप पोजीशन बनाने का प्लान कर रहे हैं, ये स्टॉक में भी पोजीशन बना के चल सकते हैं। इसका ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक को आप होल्ड करेंगे थर्टी नाइन परसेंटेज का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स अगर एक साल भी लग जाए मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है, thirty nine percentage forty percentage का गेन आपको मिल रहा है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि प्रिंस पाइप है। प्रिंस पाइप में भी आज के दिन में गिरावट देखने को मिला था। ये स्टॉक में भी अपना पोजीशन बना के चल सकते हैं, बढ़िया सा स्टॉक है, Multibagger स्टॉक है। तो ये स्टॉक में आपको एक अच्छा सा रिटर्न भी मिल सकता है। अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में आप पोजीशन बनाते हैं, अगर ऑल टाइम हाई तक लेके चलते हैं, थर्टी फाइव परसेंटेज का आपको गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक है ये क्या एनर्जी है। ये स्टॉक में अगर अपना पोर्टफोलियो में लेना है तो ले, अभी मत लीजिए, थोड़ा सा इंतजार कीजिए, क्योंकि ये लेवल पे अगर आपको आएगा तो ही आप ये स्टॉक को लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो ये लेवल पे आपको लेना है 8100 का लेवल पे। और ये जो स्टॉक है 6300 करोड़ का मार्केट कैप है, तो इसका आरओसी अगर देखेंगे तो यहाँ पे 149 आरओसी है और पी अभी वो 340 पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, ये क्या है, भारत रसायन है। फ्रेंड्स इस स्टॉक के बारे में मैंने पहले से ही वीडियो बनाया था, आपको बताया भी था, मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर चुका था। तो यहाँ पे और एक टारगेट भी था, तो यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक अगर आपने ये स्टॉक में अभी भी बने हुए हैं, अगर आपको ये पोर्टफोलियो में लेना है तो भी लेके चल सकते हैं। यहाँ पे ऑल टाइम हाई का आप टारगेट लेके चल सकते हैं। ऑल टाइम हाई तक अगर हम देखेंगे यहाँ पे आपको कितना परसेंटेज का गेन मिलेगा फ्रेंड्स, अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक के लेके चलेंगे आपको 27% का गेन मिलेगा। बढ़िया सा स्टॉक है, लॉस बुक मत कीजिए फ्रेंड्स ये स्टॉक में। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि मिंडा इंडस्ट्री है। इसके बारे में मैंने कभी वीडियो नहीं बनाया हूँ क्योंकि हमेशा ऑल टाइम हाई मोमेंटम में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। जब से मैंने Stock Market का यहाँ पे वीडियो बनाया हूँ तब से स्टॉक मोमेंटम में है, तो इसलिए इसका वीडियो कभी बनाया नहीं हूँ। लेकिन ये बहुत बड़ा क्वालिटी स्टॉक है, बहुत अच्छा रिटर्न देता है। अगर आप 10 साल का सीएजीआर भी रिटर्न आप कैलकुलेशन करेंगे ये स्टॉक में 53% का सीएजीआर रिटर्न है फ्रेंड्स, और सत्ताईस हजार करोड़ का मार्केट कैप है, Multibagger स्टॉक है। ये ऑटो एंसिलरी कंपनी है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि वर्लपूल इंडिया है। फ्रेंड्स ये स्टॉक में तो मैंने बहुत बार चर्चा भी किया हूँ। अभी ये स्टॉक आप इसमें बिल्कुल आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप सोच रहे होंगे कि स्टॉक में गिरावट हो रहा है तो इसमें से पैनिक से निकल जाएंगे, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। बढ़िया सा स्टॉक है, क्वालिटी स्टॉक है, भले कभी कुछ दिन के लिए कंसोलिडेशन में रहेगा, लेकिन ये फिर भी ऑल टाइम हाई अचीव करेगा, इसमें मुझे कोई भी डाउट नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि फाइजर है। फ्रेंड्स ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है ना तो आपको टेंशन बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है, बढ़िया सा स्टॉक है। अगर आप अभी भी आप इसमें पोजीशन बना के चलेंगे ना, एक मिड कैप स्टॉक है, तो आपको 42% का गेन मिल सकता है, जो इसका टारगेट रहेगा 6162 तक का लेके चल सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि नाम इंडिया है, जो कि निप्पन एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। तो ये स्टॉक में आज के दिन में भी भारी गिरावट देखने को मिला था। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो इसको होल्ड कीजिए। अगर आपको लेना चाहते हैं तो यहाँ से लेके आप यहाँ तक का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि 48 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि डिक्सन टेक्नोलॉजी है। फ्रेंड्स, कल भी इसके बारे में वीडियो बनाया था, आज भी मैं बता रहा हूँ, ये अभी भी एक बढ़िया से वैल्यूएशन पे स्टॉक मिल रहा है। अभी भी आप इस स्टॉक को लेके चल सकते हैं। ऑल टाइम हाई तक अगर लेके चलेंगे आपको बढ़िया सा गेन मिलेगा, जो कि 50 परसेंट तक का गेन मिल सकता है इस स्टॉक में। यहाँ से लेके अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे आपको 50 परसेंटेज का गेन मिलता है। एक बढ़िया सा स्टॉक है, आर ओ सी 32 है और लो डेट कंपनी है। कंपनी में 0.35 परसेंटेज का डेट है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि डॉक्टर लाल पैथलैब है। फ्रेंड्स, ये स्टॉक में यहाँ पे जो सपोर्ट था, सपोर्ट भी ऑलरेडी टूट चुका है। तो ये स्टॉक में अगर आप बने रहेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लो डेट कंपनी है, कंपनी के ऊपर इतना ज़्यादा डेट नहीं है, 0.03 परसेंटेज का डेट है और आर ओ सी 35 का है। अगर हम देखेंगे तो ये स्टॉक में अगर आप यहाँ से पोजीशन बना के चलते हैं, अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में बने रहेंगे तो आपको 57 परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि बढ़िया स्टॉक है। सॉरी फ्रेंड्स, नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, जो कि टेस्टी बाइट है। फ्रेंड्स, अगर किसी के पोर्टफोलियो में स्टॉक है ना, रिजल्ट भले खराब आया है लेकिन कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जब 15-20 साल का रिकॉर्ड में कभी भी स्टॉक मतलब कंपनी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू नहीं है, भले एक दो क्वार्टर का रिजल्ट कभी भी खराब आ सकता है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है, मैं अभी भी बोलता हूँ, ठीक है। लेकिन जो भी डिसीजन लेना है आप अपना एनालिसिस के बेस पे लेना है, मेरा कहने पे नहीं लेना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से लेकर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में बने रहेंगे तो आपको 72 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। एक स्मॉल कैप स्टॉक है, आर ओ सी 18 परसेंटेज का है और लो डेट कंपनी है, कंपनी के ऊपर 0.56 परसेंटेज का डेट है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, जो कि टीटी के प्रेस्टीज है। ये स्टॉक में अगर आपका पोर्टफोलियो में अगर आप सेल करने का सोच रहे हैं तो इस स्टॉक को सेल मत कीजिए, बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। तो ये स्टॉक में भी आपको पोटेंशियल यहाँ तक जाने का बिल्कुल दम रखता है, जो कि यहाँ से 40 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। ग्यारह सौ तिरासी का टारगेट है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि सेरा सैनिटरी वेयर है। ये कंपनी अगर आपका पोर्टफोलियो में है ना, ये बहुत बड़ा Multibagger है, स्मॉल कैप स्टॉक है, लो डेट कंपनी है, 0.12 परसेंटेज का डेट है और आर ओ सी 15 परसेंटेज का है। तो ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो आपको बिल्कुल पैनिक करने की जरूरत नहीं है, आपको बिल्कुल Multibagger रिटर्न दे सकता है। अगर हम अभी से भी देखते हैं ये स्टॉक में कितना परसेंटेज का गेन मिलेगा फ्रेंड्स, अभी से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से लेके अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में आप बने रहेंगे तो आपको 48 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि इंडिया मार्ट है। फ्रेंड्स ये स्टॉक भी काफ़ी दिन से एक रेंज पे चल रहा है। अभी भी अगर ये स्टॉक आप कंसिडर नहीं किए हैं अपना पोर्टफोलियो में, अभी भी आप कंसिडर करके चल सकते हैं, कोई भी स्टॉक में प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन स्टॉक जब दो चार मतलब एक ज़बरदस्त रिटर्न दे देता है ना, उसके बाद में कंसोलिडेशन जरूर कुछ दिन तक रहता है, ऐसा ही हुआ है इसके साथ में। लेकिन कंपनी अभी भी मार्केट लीडर है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी अगर आप बन के रहेंगे स्टॉक में, आपको 98% परसेंटेज गेन, 100% गेन तक मिल सकता है, जो कि 10,000 टारगेट इसका एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम, ठीक है। अगर एक साल भी लग गया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक साल में आपको 100% परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। लेकिन फ्रेंड्स कोई भी स्टॉक आप बाय करेंगे, आप खुद का एनालिसिस के बेस पे बाय कीजिए, मेरा कहने पे नहीं। और नहीं तो बाय करने से पहले आप खुद का फाइनेंशियली एडवाइजर से ज़रूर सलाह कर लीजिए, तो उसी बेस पे आप स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में कंसिडर करके चल सकते हैं फ्रेंड्स। ये सारे स्मॉल कैप और mid cap stock, small cap और मिड कैप स्टॉक है, तो अपना पोर्टफोलियो में 5% से ज़्यादा अलॉटमेंट कोई भी एक स्टॉक में मत दीजिए, ठीक है। अभी मार्केट सिनारियो में आप अपना पोर्टफोलियो को ज़रूर रिस्ट्रक्चर कर लीजिए। अगर कोई गलत स्टॉक है तो उस स्टॉक को आप निकाल के एक अच्छा सा स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में रख लीजिए, क्योंकि गलत स्टॉक हो सकता है यहाँ से रिकवरी का नाम ना लाए, लेकिन अगर अच्छा सा स्टॉक अभी आपने रिप्लेस कर लेंगे, रिस्ट्रक्शन कर लेंगे अपना पोर्टफोलियो में, तो आप जो अच्छा सा स्टॉक को लेके चलेंगे वो जरूर अपना टारगेट अचीव कर लेगा फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है फ्रेंड्स, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.